बस एक गोली और पांच मिनट तक आपके अंदर की सूपर पावर एक्टिवेट क्या आप यूज करेंगे ऐसी ड्रग आज की मुवी प्रोजेक्ट पावर भी ऐसी कॉंसेट पर बेस्ट है तो हे गाईज एड वेलकम बैक तो माई चैनल मुवी तो देरी क्यों लेट्स स्टा मुवी स्टाट होती है न्यू और लिंश शहर के एक सिप्याट से जहां पर हम एक ड्रग डील होता देख पाते हैं यहां पर एक बड़ा डीलर कुस्टी डीलर के साथ डील कर रहा था डील ये था क्यों परड़क्ट यानिक ड्रग्स को उन्हें फ्री में देगा और इन्हे केट में ड्रग्स आग की तरफ फैल जाती है एंड इस ऑन हैवी डिमांड नाउ स्क्रीन चेंज एंड हम रॉबिन नाम की एक टीनेज लड़की को देखते हैं रॉबिन के फादर बहुत पहले ही गुजर चुके थे एंड प्रेजन में उसकी बस एक मदर थी रॉबिन की मिलकर उससे ड्रग्स फ्री में चीनने की कोसिस करते हैं बाइक पर यहां पर पुलिस ओफिसर फ्रैंक आता है और रॉबिन को एरस्ट करके बागी तीन लड़कों को यहां से भगा देता है बाद में हम फ्रैंक और रॉबिन को बात करते देखते हैं और वी कम टू नों कि ये दोनों एक दूसरों को पहले से जानते हैं फ्रैंक एक बहुती पेट्रियोटिक पुलिस ऑफिसर था जिसे अपने सहर से बहुती प्यार था वो इस सहर में law and order को मेंटीन करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था फ्रैंक रॉबिन से अक्सर पावर ड्रक्स खरिदता था इसलिए इन दोनों में अच्छी दोस्ती थी इन फैक्ट इतनी अच्छी कि फ्रैंक यहाँ पर रॉबिन को एक बाइक गिफ्ट के रूप में देता है मेजर को निट मिल जाता है लेकिन इससे पहले कि मेजर उससे कुछ पूचे निट एक पावर ड्रक्ग खा लेता है एंड हम نिट की सूपर पावरस को एक्टीवेट होते देखते हैं इसकी सूपर पावरती फायर न्यूट एटेक्स मेजर लेकिन मेजर न्यूट को हरा कर उसे थोड़ी इंफॉर्मेशन ले लेता है about the drug racket leader जिसका नाम था बिगी और इसी के साथ न्यूट एक्सप्लोड हो जाता है क्योंकि उसने ड्रक्स की overdose ले ली थी explosion में हम मेजर को किसी flashbacks में आते देखते हैं जिसमें मेजर की बेटी को कोई उससे kidnap कर रहा था next day Robin की घर में सुरू होता है जहां पर उसकी mother उसे उठाती है क्योंकि उसके school जाने का time हो गया था न्यूट से Robin की mother को पिछले रात वाले incident की information मिलती है और Robin से न्यूट को call करकि उसकी हाल चाल पूछने को कहती है न्यूट वही था जो पिछले राड ड्रग अवर्डोस से explode हो गया था न्यूट Robin का cousin था और इने इसके मौत के बारे में अब तक कुछ भी नहीं पता Robin स्कूल जाती है जहां पर वो classes के दोरान न्यूट को text कर रही थी पिछले fight में major ने न्यूट का phone अपने पास रख लिया था and now major का information पाने के लिए निया source Robin थी teacher Robin को phone यूज करते पकड़ लेता है and Robin गुसा होकर यहां से चली जाती है दूसरी और major न्यूट की phone की मदद से new sources ढून रहा था ताकि वो जिस चीज के लिए new Orleans आया है उसकी information उसे मिल सके at the same time city में bank robbery हो रही थी जहां पर Frank अपनी police force के साथ पहुँच जाता है अब यहां black suit में कुछ agents आते हैं and situation को police से take over कर लेते हैं Frank यहां पर एक power drug खा लेता है लेकिन गोली Frank के सर के अंदर नहीं बलकि वापस rebound हो जाती है यानि कि Frank के super power थी body armor and super power गोली लगने के बाद भी Frank सब के सामने ही उठकर robber की बुरी तरह से पिटाई कर देता है and सब को पता चल जाता है कि उसने भी drugs का इस्तमाल किया है यहाँ पर police chief उस से उसकी gun और batch वापस मांग लेता है लेकिन Frank police chief को अपनी बात उसे मना लेता है chief Frank को यहाँ पर एक photo देता है और यह photo थी इस पूरी power की major source इसका नाम था major major cafe में दूसरी और robin का वेट कर रहा है और robin eventually वहाँ पर अपने cousin newt को ढूनते वहे पहुँच जाती है major robin को पकड़ लेता है और अपने साथ एक सुनसान जगह पर ले जाता है robin यहाँ पर बहुत ही डर जाती है क्योंकि major उसे blackmail करता है कि अगर वो उसे मदद ना करे तो उसकी mother को मार डालेगा robin major को एक local drug dealer के पास लेकर पहुंचती है जहाँ पर dealer और major के बिच fight हो जाती है major fight में जीत हो जाता है लेकिन उसकी पीट में गोली लग जाती है major जब अंदर robin के पास आता है वहाँ पर उसे robin में उसकी बीटी Tracy की hallucinations आती है इन दोनों को अंदर एक secret room मिलती है जहाँ पर drug mafia उन लोगों को monitor कर रहा था जो लोग इस power drug का use कर रहे थे basically ये power drug एक prototype था जिसे ये लोग लोगों पर experiment करके उनके powers और side effects के data collect कर रहे थे पिछले fight में major बहुती बुरी तरह से जक्मी हो जाता है और इस मौके का फायदा उठा कर Robin यहां से भागने लगती है लेकिन major Robin से request करता है कि वो उसे इसमें help करे क्योंकि इन लोगों ने उसकी बेटी Tracy को kidnap कर लिया था दूसरी और Frank Robin के घर पहुंसता है जहाँ पर पहले से ही काली suit में दो agents खड़े थे agents के जाने से पहले Frank गाड़े में एक phone लगा देता है ताकि वो इनकी location को trace कर सके now screen changes जहाँ पर Robin और major इस drug ring के leader की तलास में निकल पड़ते हैं Robin major से पूछती है कि what's your power, तुमारी power क्या है जिस पर major says कि उसने एक बर power drug ली थी and उसने बहुत लोगों को मार डाला था drive करते वक्त major को फिर से hallucinations आते हैं about her daughter power drug mafia बहुत पहले ही past में major और उसकी बेटी की पीछे पड़ गये थे क्योंकि Tracy के DNA में कुछ ऐसा था जिससे ये लोग power drug को better बना सकते थे drug mafia successfully Tracy को kidnap करके अपने साथ ले जाते हैं and तब से major अपनी BT Tracy को डोडने में लगावा है Robin and major यहां से एक club में जाते हैं जहांपर power drugs की deal हो रही थी यहां हम power drugs की reality को अच्छे से जान पाएंगे power drug के लिए इस organization के future plan थे यानि कि एक वक्त ऐसा आएगा जब लोगों को बार बार इसे use करने की जुरत नहीं पड़ेगी बस एक गूली और जिंदगी बर unlimited power and यह power क्या होगी यह तो आपको इसे खाने के बाद ही पता चलेगी police officer Frank eventually phone की location trace करते हुए यहां पर पहुंचता है जहां पर उसे Robin मिलती है Robin उसे Major की पूरी कहानी बताती है कि किस तरह से वो अपनी बेटी को डून रहा है लेकिन Frank उसकी बात नहीं सुनता उसके मताबिक Major ही इन सब की पीछे का mastermind है Frank भी deal के बीच में पहुंच जाता है जहां पर सब एक दूसरे को मारने लगते है और एंड में Frank Major को arrest कर लेता है गाड़ी में Major Frank को facts बताता है कि किस तरह से वो drug का source नहीं था वो Frank से कहता है कि उसे गलत information दे कि उसे trap किया गया था जल्दी यहां पर drug mafia आने वाली थी और इन सब को मार डालेगी और exactly होता भी ऐसा ही है drug mafia यहां पर पहुँच जाती है लेकिन Frank कार में नहीं होता है वो पहले ही भाग चुका था क्योंकि Major ने उसे एक plan बताया था drug mafia मेंजर को अपने base में ले जाती है जहां पर वो लोगों से कैद कर लेते हैं and finally हम इस drugs के PG के mastermind को देखते हैं दूसरी और Frank और Robin भी facility के अंदर breaking कर चुके थे बंदी हुआ मेंजर यहां पर एक किस्सा सुनाता है about a creature pistol shrimp जो कि एक बहुत ही छोटा जानवर है लेकिन pistol shrimp अपने body से सूरच की गर्मी से 8000 डिगरी जादा गर्मी रिलीस कर सकती है जिससे होगा ये कि आसपास की सारी चीजे भाफ में तकदील हो जाएगी और इसे के साथ मेजर एक power drug खा लेता है बट वेट अभी तक उसकी power शो नहीं हुई रॉबिन ट्रेजी को डून लेती है और ये दोनों यहां से बाहर निकल जाते हैं जहां पर उन्हें major और frank भी मिल जाते हैं से प्याट में red alert हो जाती है जससे पूरी drug माफिया इन्हें गेर लेती है इन सब की स्टोरी का the end चल्दी होने वाला है लेकिन अब हम देखते हैं the power of major major अपने अंदर से heat wave series करता है जो कि इतनी strong थी कि उसके और बढ़ती हुई bullets को पिगला कर आसपास के सब लोगों को भाव बना देती है now happy time दुसमन सब की चुट्टी हो जाती है robin major, frank, tracy चारो जिंदा बच गयते फिर robin को देर सारे पैसे मिल जाते हैं जिसकी मज़ से वो अपनी मदर का इलाज कर लेती है major और ट्रेसी अपने रास्ते निकल पड़ते है the end power project movie is a one time movie and story is quite good but let's talk about some loopholes movie के last scene में हम देखते हैं कि major की heat wave से आसपास के सब कुछ भाव में convert हो जाती है आपको कौन से super power चाहिए मुझे comments में जरूर बताए and जाने से पहले subscribe my dear friend क्योंकि आपका एक subscribe मेरा पुरा दिन बना सकती है मिलते हैं next video में तब तक के लिए thank you and bye bye कर दो कर दो